इंडिया के गोल्डिन बॉई डीरच चोपडा ने दोहजार चौबीस का अपना बेस्ट थ्रू किया लेकिन ऐसा लगा कि पाकिस्तान के अर्शद नदीम आज आज आउट आफ सलेबस आए थे आज कुछ अलग महर्बानी उन पर थी और शायद यहीं वजा थी कि वो लड़का जो एक जमाने में जैवलीन खरीदने के पैसे नहीं जुटा पा रहा था ज़्यादा पुरानी बात नहीं साल भर की बात है अर्शद नदीम को जैवलीन नहीं खरीदनी थी सबसे दूर जैवलीन थू करता है और इसलिए आज सारी दुनिया कह रहे है कि नीरज चोपडा में कोई कमी नीरज अपना बेस थे बस अर्शद नदीम आउट अफ स्लिवर्स निकले थे नीरज चोपडा कंसिस्टेंसी लास ओलम्पिक में भी थी लास टाइम वो गोल्ड जीत कराए थे अजबर सिल्वर जीत कराए ओनली थर्ड फोर्थ इनियन जिसने दो मेडल जीते बट अर्शद नदीम पाकिस्तान के अर्शद नदीम आज कुछ अलग दुनिया में थे 89.45 मीरेच चोपडा ने अपना बेस्ट फेका लेकिन अर्शद नदीम अर्शद नदीम का सिकेंड बेस जो था वो भी नीरेच चोपडा से 2 मीटर जा रहा था पहला वाला 3 मीटर जा रहा था और ये बताता है कि वो कितने घजब आज मूड में थे सौ साल के तिहास में उलम्पिक किसी भी खिलाडी ने अर्शद नदीम से जादा लंबा थ्रो ने फेका ना सिर्फ उन्होंने आज गोल जीता बलकि एक रिकॉर्ड ही बनाया और ठीक ठाक मारजिन से बनाया इसलिए आप इंडियन हों पाकिस्तानी हों किसी भी देश थे हो आज आप अर्शद नदीम के लिए तालिया बजाएगे पीते 32 सालों में कोई मेडल नहीं जीता था वो आज सीधे गोल्ड मेडल जीत रहा है अर्शद नदीम ने 92.97 मीटर का एक रिकॉर्ड बना दिया पाकिस्तान के ओलंपिक हिस्ट्री का यह सबसे बड़ा मूव्मेंट है बार बार मैं कह रहा हूं लेकिन यह वही खिलाड़ अर्शद नदीम आज पाकिस्तान के सबसे बड़े अथलीट बने है सबसे बड़े अथलीट मतलब वो लड़का जो मिया चानू की गलियों में घूमता था संघर्ष करता था जिसका बाप गरीब था वो आज पाकिस्तान के लिए ओलंपिक से पहला गोल्ड मेडल ना रहा ह यह बताने के लिए काफी है कि कितना बड़ा पिया इसी साल जनवरी में अर्शद नदीम के पास पैसा नहीं था नई जैवलिन खरीदने का धर उधर वो बार बार भाग रहे थे बाग में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पास गए शेबाद शरीफ के पास गए जैसे तैस करकर आया है तो आज गर्व का विशे है अर्शद नदीन में 92.97 मीटर फेका 91.79 फेका हमारे लड़के ने 89.45 फेका और बैडल आ गया लेकिन यह सच है कि अर्शद ने आज डॉमिनेट किया फाइनल में एक तरफा डॉमिनेशन जो है वो दिखाया और यहां से इंडिया प 32.97 गया लोगों को लगा तुक्का लेकिन जो तीसरी बार फेका तब अपने लेजंड होने कहानी सुना थी अर्शद एक गरीब परिवार से आते हैं लोगों ने मजाक की उड़ाया इनका जब यह गेम चुना था इनोंने बहुत मजाक उड़ाया अपने घर पर ही साधार और लड़का है लेकिन आप दुनिया के बड़े अथलेट्स में इनका नाम शामिल है और इसी वज़ा से आज सारी दुनिया चाहे इंडिया से हो पाकिस्तान से हो इनकी भी तारीफ कर रही है नीरत चोपडा ने भी जाके इनको एक हग किया और यह अपने आपने ब बढ़ ठीक है आप जितनी बढ़ाई दिया अपकम है इंडिया बहुत खोश है इंडिया को सिल्वर मेडल मिला पाकिस्तान और गोल्ड मेडल मिला पाकिस्तान का आज दिन है सो हमारी तरफ से सरह दुसपार रहने वालों को बढ़ाई नीरत चोपडा अफ हमारे गुरूर ह उमीद करते हैं कि अगली बार आप जल्वा जला करें लेकिन आज का दिन पाकिस्तान के अर्शद लदीम के विनाम जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता और छे में से दो बार भाला नब्बे से जादा फेका तीन नंबर प्र ग्रेनेडा के अंडर्सन पीटर्स से 85.454 लेकिन स अश्द लदीम इस अ ग्लोबल स्टार जो आउट आफ स्लेबस निकला है